हेलो प्रेंग्स आज हम क्लास 11 से एक कुर्शन सौल करेंगे from the chapter Permutations कुर्शन है in how many ways in distinct permutation of the letter of the word Mississippi do the all four eyes not come together कुर्शन कुछ इस तरह से है कि जो Mississippi word है इसमें कित्रे सारे permutation आ सकते हैं जब इसके चारो आई एक सार ना आए देखे रहा है इसको इसको करने का तरीका क्या है सबसे पहले चारो आई एक साथ आए ना आए उसको छोड़ देते हैं पहले देखते हैं total permutation of the given word जो word आपको given है उसके total कित्रे सारे permutation बन सकते हैं पहले वो निकालते हैं तो देखे टोटल कित्रे लेटर्स है एक दो तीर चार पांच छेस आए नोग दस जाना इलेवन कर तो ही डरी upon अब जितने सारे लेटर्स रिपीट हो रहे हैं उनसे उनको डवाइट कर देए जैसे देखे आई चार बार रिपीट हो रहा है तो फोल से डिवाइट एस चार बार रिपीट हो रहा है तो फोल से डिवाइट और फी दो बार रिपीट हो रहा है तो तू से डिवाइट मतलब टोटल नमबर का टोटल नेक वर्ड का total permutation निकाल नेके जाके है total digit का factorial divided by repetition of the digits का factorial जैसे की total 11 लेकर से 11 factorial 4 बार S हो रहा है repeat 4 factorial 4 बार I repeat हो रहा है 4 factorial 2 बार P repeat हो रहा है 2 factorial ठीक है अब ये तो वाक है total permutation इसमें 4 बार एक साथ है नई है आगे है पीछे है in all अब देखे रहा है total permutation total permutation when all all 4 I come together अब मैं सारे permutation निकाल रहा हूँ जब 4 बार एक साथ आ जाए तो देखे रहा है 4 बार एक साथ आ जाए तो अब एक साथ आए तो ने एक लेटर माल लीजे अब देखे बचे क्या वार्ण है M I R चुका है double S I R चुका है double S I R चुका है और double तो देखे कैसे तिंते हैं से एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ और यह पूरा एक हाथ 8 factorial upon देखे कुछ रिपीट हो रहा है क्या है बिल्कुल 4 बार S रिपीट हो रहा है और दो बार P रिपीट हो रहा है तो यह factorial क्या है total permutation of the word Mississippi when all the 4 I come together come together का factorial हो गया 8 factorial upon 4 factorial into 2 factorial जैसे की portion में लिखा है कि 4 I not come together 4 I not come together क्या करेंगे हम देखे रहा हैं से total permutation total permutation when 4 I not come together तो क्या की जै क्या है तरीका क्या है इसका total factorial minus 4 I come together इसमें से minus करेंगे प्रश्चिट लें रहा हो एक बाद परसे बताता हो हमने क्या किया है हमब कि not come together के लिए 4 I not come together के लिए total factorial में से 4 I come together minus करेंगे यह जो भी अब solve करके आएगा इसमें 4 I एक साथ कभी नहीं हैं एक बाद में प्रश्चिट को फिर से आपको फंदाया है तो इसमें आप इसे call करता है यह आपको कर लिएगा मैं आपको प्रश्चिट को फिर से बताता हूँ एक बाद मिसिसिपी दिया हुआ है उसमें condition यह है कि उसमें चार आई आ राखी है अगर वो चारो आई एक साथ ना आए तो कितने सारे permutation बन सकते हैं तो हमने क्या किया पहले उस शबत कर टोटल permutation निकाल दिया जो कितना आया 11 factorial upon 4 factorial into 4 factorial upon 2 factorial और उसमें से वो permutation मानस कर दिया जिसमें से चारो आई एक साथ आ जाए that is 8 factorial upon 4 factorial into 2 factorial तो final answer क्या हो गया तोटल में से चारो आई एक साथ आ जाए मैंने मैंने मैंस कर दिया तो वो सारे permutation निकल के आएंगे जिसमें चारो आई एक साथ ना अगर इसको आ गया तो solve कर दिया that's all हमारे वीवर्स को अगर हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं आप कमने शेयर लाइक कर सकते हैं आप हमें वाट्सप भी कर सकते हैं हमारा नबर उपर लिखा हुआ है आपको किसी तरह का कोई query है तो आप उमें बड़ी भेश सकते हैं हम जलती जलत बड़ी को सौल करने के कुशिश करेंगे Let's all